नमस्कार, आप देख रहे हैं Bharat Raftaar News और मैं हूं आपके साथ शहरीन। शुरुआत करते हैं खबरों की। जिलाधिकारी रविंद्र कुमार और वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक संतोष कुमार सिंह ने जिला कारागार का औचक स्थलीय निरीक्षण करते हुए बंदियों को जेल प्रशासन द्वारा दी जा रही सुविधाओं और व्यवस्थाओं का जायजा लिया। निरीक्षण के दौरान जिलाधिकारी और वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक द्वारा महिला और पुरुष बंदी बैरक का स्थलीय निरीक्षण करते हुए की गई व्यवस्थाओं का जायजा लेते हुए आवश्यक निर्देश दिए गए। निरीक्षण के दौरान दोनों अधिकारियों द्वारा महिला बंदियों से उनकी समस्याओं के बारे में पूछा गया और महिला बंदियों के बच्चों के लिए भोजन और स्वास्थ्य संबंधी सुविधाओं के संबंध में जानकारी की गई। इस अवसर पर कारागार अधीक्षक जेलर सहित कारागार के अधिकारीगण उपस्थित रहे। विधायक सिकंदराबाद भाजपा के वरिष्ठ नेता विधायक पति देवेंद्र सिंह सोलंकी जी और विद्युत विभाग के एक्स ई एन अधिशासी अभियंता पंचम प्रशांत कुमार राजेंद्र का और सभी कॉलोनी वासी धन्यवाद आभार व्यक्त करते हैं। विद्युत से संबंधित समस्याओं का समाधान करने के लिए हमारी कॉलोनी में पिछले आठ साल से लाइट नहीं थी। 400 मीटर दूरी से लाइट केबल डालकर लाते थे। बड़ी समस्या का समाधान कराने के लिए एक बार फिर क्षेत्रीय विधायक विमला सिंह सोलंकी जी, आदरणीय देवेंद्र सिंह सोलंकी जी के सभी विद्युत विभाग के अधिकारियों का धन्यवाद, आभार और शुक्रिया। जिलाधिकारी बुलंदशहर रविंद्र कुमार और वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक बुलंदशहर संतोष कुमार सिंह द्वारा संयुक्त रूप से सिकंदराबाद क्षेत्र अंतर्गत स्वामी दयाल भटनागर लॉ कॉलेज सिकंदराबाद में एसडीएम सिकंदराबाद के साथ आवश्यक बैठक आहूत की गई। बैठक में जिलाधिकारी और वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक द्वारा सभी चौकीदारों और बीट कांस्टेबल को संबोधित करते हुए निर्देशित किया गया कि अपने अपने क्षेत्र में अवैध रूप से बेचे जाने वाली शराब के संबंध में विशेष सतर्कता बरती जाए और अवैध शराब बिक्री स्थल और विक्रेता के नाम, पते, मोबाइल नंबर आदि की सूचना तत्काल सर्वप्रथम संबंधित थाना प्रभारी को दी जाए।